मुंबई में जन्मे मुस्लिम मौलवी और टीवी प्रचारक Zakir Naik की पुरानी वीडियो क्लिप की सोशल मीडिया पर तालिबान शासन की प्रलेखित क्रूरता, अपराध और हिंसा को एक धोखा करार देने की खतरनाक बयानबाजी के लिए निंदा की गई थी। एक मलेशियाई दंपति के एक किस्से का उपयोग करते हुए, जिसने उन्हें तालिबानी दिखने वाले पुरुषों की झूठी कहानियों के बारे में सुनाए गए किस्सों के बारे में बताते हुए नाइक कह रहे हैं कि जो हिंसक आतंकवादियों के रूप में पगड़ी को ठीक से नहीं बांध सकते थे वह तालिबा मर्द नहीं है और वह तालिबान की छवि बिगड़ने के लिए मीडिया ने मनगढ़ंत कहानियां बनाई हैं। बता दें कि Zakir Naik के इस बयानबाजी से मुस्लिम समुदाय में खलबली मच गई है। नाइक के इस बयान की कड़ी निंदा करते हुए मुस्लिम समुदाय के लोगों ने कहा है कि तालिबान में महिलाओं पर हो रहे जुल्म को कतई सही नहीं ठहराया जा सकता है और हिंदुस्तान का हर मुसलमान नाइक के इस मानसिकता का विरोध करता है।